Hello everyone, आज के English Literature के इस वीडियो में हम लोग डिसकस करेंगे आपके साथ Romantism के बारे में, Romantism के बारे में काफी सारे जो questions आपने exam में आते हैं उनके बारे में भी यह जो वीडियो है बहुत helpful होने जा रहा है तो इस वीडियो का आप enter देखिएगा तो ये वीडियो, essay candidates जो की UGC net exam की preparation कर रहे है या फिर set या फिर slate exams की, gate exam की, TGT, PGT जिसमें KVS, DSSB, EMRS, NVS या फिर state level के English teacher या फिर assistant professor की preparation कर रहे है उन सभी के लिए ये वीडियो बहुत helpful होने जा रहा है इस वीडियो का आप enter देखिएगा और अगर अभी तक आपने इस चैनल को subscribe नहीं किया है subscribe this channel, like this video and share this video तो आज के इस वीडियो में हम लोग discuss करेंगे आपके साथ ये चार question जिसमें सबसे पहले हम लोग discuss करेंगे what is romantism, romantism क्या है then what is the origin of romantism, romantism पा क्या origin है, क्या इसकी background history है then what are the important silence characteristics of the romantism and last one हम लोग discuss करेंगे what are the best examples of romantism जो की हमें different fields के अंदर देखने को मिलता है तो सबसे पहले हमारा जो first question है what is romantism, ज़र आज को हम लोग discuss करते हैं तो romantism क्या है, इसके पीछे की philosophy क्या है और क्यों इसे English literature में क्यों इसको इतना मतलब importance दिया गया था इसको हम लोग discuss करेंगे तो romantism एक तरह की बोला जाए कि एक तरह का यहाँ पर एक artistic movement है जो की 18th और 19th century में देखने को मिला तो romantism ऐसा जैसे कि अपनी Bollywood movies में देखने को मिलता है कि भाई romance है तो वो वाला romance नहीं है यह एक तरह की artistic movement है जिसमें 18th और 19th century में यह जो है romantism जो था काफी popular हुआ और romantism के अंदर काफी सारे जो उस समय के artist थे musician थे या फिर writers थे उन्होंने काफी काफी अलग तरीके themes को experiment किया अपने work के अंदर जिसके अंदर उन्होंने जो उस समय की जो नमतला वहाँ पर जो natural beauty थी या फिर उनकी emotions थे या फिर उनकी imagination थी उनको अपने work के अंदर include किया तो यहां पर artistic movement के अंदर जो एक तरह का रोमेंटिसम था उसमें natural beauty emotion और imagination जो है देखने को मिलती है और इसके अंदर हम लोग और भी डिटेल में characteristic में इसको हम लोग जो discuss करेंगे तो यहां पर जो है आर्टिस्ट के द्वारा जो more importance जो दिया गया वो emotions को दिया गया rather than अपर जो rational thought क्योंकि उस समय जो थे rational thought जो थे यानि उस समय काफी सारे जो logics है क्योंकि science भी और mathematics में काफी advanced level पर inventions हो रहे थे तो उस समय के काफी हद तक लोग को जो समय आर्टिस्ट थे लोगों को लगा कि अब जो यह जो लोग है वो science की तरफ mathematics की तरफ काफी ज़्यादा attract हो रहे तो उन्होंने still लगा कि हमें emotions को ज़्यादा importance देनी चाहिए rather than अपने rational thoughts को तो इसलिए उन्होंने क्योंकि उसी समय कहीं न कहीं जो है industrial revolution आया industrial revolution की वज़े से उस समय की जो cities थे वह काफी populated हो गए और populated भी हो गए तो उसलिए उनको लगा कि अगर हम लोग ज़्यादा से ज़्यादा science को ज़्यादा importance देखें तो कहीं न कहीं यह जो हमारी जो life है हमारी जो emotions है वो पीछे छूट जाएंगे तो इसलिए उस समय के जो artist है उन्होंने अपने emotions के लिए अपने emotions को अपने work में दिखाया और जो work जो था वो काफी famous भी हुआ इसके अलावा उन्होंने उस समय की जो human nature या फिर बहुत सारे ऐसे concepts थे और या फिर साइन्स के बहुत सारे concepts जो ती जो की इंडेस्ट्र रेवलूशन के लिए बहुत important थे तो उनके अगेंस्ट में अपना work को प्रिजेंट किया तो मैंने जैसा बताया कि हमने उस समय की जो artist है उन्होंने अपने emotions को ज्यादा role play करवाया as compared to the science के मुकाबले so these are the concept these people are rebelling against the attempt to explain the world and human nature through the lens of the science or the through the lens of the industrial revolution तो यहां पर नो ने बुला कि अगर हम लोग कही ना कहीं अगर अपने emotions को work नहीं करेंगे तो कहीं ना कहीं हम लोग society में पिछड जाएंगे उनका ऐसा मानना था तो वो हर angle को science के angle को या हर चीज को science या फिर industrial revolution के एंगल पर नहीं देखना चाहते थे क्योंकि वो अपनी life से बहुत खुश थे तो उन्होंने लगा कि कहीं न कहीं जो यह science है या फिर industrial revolution है उनकी life में कहीं न कहीं बहुत जादा भाग दौड लेके आ रहा है तो इसलिए इस concept को वो एकदम अगेंस थे इसके लावा इस तरह का जो रॉमेंटिस्म जो है यह literature के अंदर arts के अंदर music के अंदर या फिर और भी बहुत सारे जो field हैं वो देखने को मिलता है और इसके अंदर उन्होंने काफी work भी किया जो कि मैं आपको examples of रॉमेंटिस्म के बारे में बताऊंगा जाब उसमें आपको बताऊंगा इसके अंदर जो रॉमेंटिस्म का एकदम अगेंस्ट की जो philosophy थी वो था realism तो कहीं न कहीं लगता है कि जहां से realism का start हुआ वहांपे कहीं न कहीं रॉमेंटिस्म का end हो गया तो realism को romantism के एकदम against force को बनाया जाता, दोनों एकदम different pole हैं, तो आप दिहान दखिएगा, तो realism अलग है romantism अलग है, realism मतलब एक तरह की जो reality है, जो की reality जैसे आज कल के novels हैं, जो की non-fiction based हैं या फिर fiction based हैं, जहां पे हम लोग जो हैं, अपनी बातों को कहते हैं, तो कही न कहीं रोमantism में, कहीं न कहीं बातों को बहुत जादा highlight करके बताया गया, तो जो की एकदम reality से बहुत अलग थी, but still people like that, उस समय जो ये चीज़े थी, लोग को पसंद थी, तो ये जो है, romantism के अंदर के अंदर देखने को मिलता है, इसके अलावा रोमantism के अंदर emotions को और इसके अलावा जो individual, यानि हर व्यक्ती को उनका बताएगा कि क्यों individual जरूरी है society के अंदर, और इसके लिए उन्होंने emotion और individual को जादा importance देने के लिए उन्होंने अपने past के बारे में nature के बारे में ज़ादा ज़ादा लिखना स्टार्ट किया, उनका एक तरह से glorification किया, glorification मतलब उनके बारे में बहुत ज़्यादा mention किया अपने literature के अंदर इसके अलावा कही ना कही romantism को जो है, French revolution से भी बहुत ज़्यादा, मतलब एक तरह से French revolution जो है 1789 में हुआ था, उसी समय कही ना कही जो है, romantism का भी जो है, एक तरह से बर्थ हुआ था, तो French revolution ने romantism को काफी हद तक आगे बढ़ाया, ऐसा देखने को मिलता है, इसके अलावा जो बहुत सारे जो famous writer थे, इस romantism age के अंदर, इसे age of wordsworth भी बोला जाता है, यह मैंने कही mention नहीं किया, still the people college age of wordsworth, क्योंकि wordsworth से ही कही ना कहीं, इस romantism में काफी work मिला, तो जैसे बहुत सारे writer थे, जैसे John Keats से, William wordsworth थे, Percy Basher Shelley थी और Mary Shelley थे, तो इनों ने जो है काफी इस field में मतलब, romantism में काफी work इनका present देखने को मिलता है तो इनका जो work है, वो हम लोग examples में देखेंगे, then next आता है, what is the origin of romantism, origin क्या है romantism का, जलास को भी हम लोग देख लेते, then romantism का जो period है, देखें, romantic period, जैसे नहीं, जैसे पर यूरोप के अंदर भी था, US के अंदर भी था, but यह अलग-अलग समय पर अलग-अलग जगे आया, but इसकी जो starting थी, इसका जो starting period था वो 1770 से लेकर 1848 तक था, क्योंकि कहीं ना कि 1770 में यह begin हुआ, और last में, 1848 में यहां पर इसका end हुआ, क्योंकि यहां से, लोगों ने realism के बारे में, जो है, काफी पढ़ना start कर दिया था, realism की काफी सारे जो work थे, वो present होना, start हो गयते इसके अलावा, बहुत सारे ऐसे भी event हुए, romantism के समय में, जो की इसे, romantism को इसलिए importance दिया गया है, जिसमें, मैंने एक आपको बताया, French Revolution, इसके इलावा Napoleon Wars, जो की 1815 में हुए थे, तो 1815 के असपास, जो है, काफी war हुए थे, England के बीच में, French के बीच में, France के बीच में, तो उस समय यह सारे दोनों event, जो है romantism age के बीच में हुआ था, इसके अलावा, जैसे की मैंने बताया, कि romantism का जो end था, romantic era का जो end था, वो एक तरह से beginning था, realism के बारे में, तो realism को हम लोग, अपने next lecture में पढ़ेंगे, कि realism कैसे जो है, English Literature में आया, इसके बारे में deeply हम लोग आगे के lesson में पढ़ेंगे, then what are the important characteristics of romantism, जो की बहुत जादा ज़रूरी है, क्योंकि कही न कहीं आपके exam के अंदर, romantism के characteristic के बारे में पूछे जाता है, यह options के अंदर तो इसको भी हम लोग, डिटेल में, discuss कर लेते हैं, so let's start this, then, characteristic के बारे में पता हैं हम लोग, अगर romantism के बारे में, तो पहला जो आता है appreciation of the beauties of nature, क्योंकि nature के बारे में, क्योंकि उस समय के जो writers थे, author थे, या फिर poets से, उन्होंने beauty, then nature को, हम लगा कि हम लोग कहीं न कहीं industry revolution से nature के साथ छेड़ शाड़ कर रहे हैं, तो वो जो चीज थी, उन authors को पसंद नहीं आई, इसलिए उन्होंने अपना maximum work को, अपने nature के बारे में, nature के, मतलब nature का personification में, उन्होंने काफी जादा work जो था, उन्होंने किया, इसके लावा emotions को जादा importance देना, rather than your reason, यानि science को, technology को, mathematics को जादा importance ना दिया जाए, बलकि emotions को, क्योंकि उनका ये मानना था, कि आदमी व्यक्ति जो है, emotion से बना हुआ है, अगर इंसान के अंदर से emotion हटा दिया जाएगा, तो वो जो है, एक तरह का, मतलब एक तरह से energy प्रानी हो जाएगा, उसके अंदर life नहीं रहेगी, तो उनको लगता था, कि कही न कहीं, emotions जो है, वो व्यक्ति के बहुत जादा important role play करते हैं, उसकी जिंदगी के अंदर, इसलिए उन्होंने इस emotions को बिलकुल भी बुला, कि कि किसी भी व्यक्ति के अंदर reason हो, वो अच्छी बात है, बड़ emotion के बिना वो आदमी जो है, उसकी लाइफ बिलकुल भी नहीं है, और उन्होंने अपनी artistic creativity, अपनी imagination को celebrate करने के लिए बहुत अलग-अलग तरीके देखे, उन्होंने creativity के ऊपर, imagination के ऊपर बहुत जादा लिखा भी, और कही न कहीं जो है, रोमेंटिसम पीडेट के अंदर इन creativity और इन वर्क को जो है, देखने को मिलते हैं, इसके अलावा, जो aesthetic beauties थी, यानि अपने जो एक तरह की beauty थी, उनको जो है, वर्क में अपने present किया, then spiritual और supernatural elements जोते एक तरह से life में उनके, उनको ज़्यादा बड़ाबवा दिया, क्योंकि लोग कहीं न कहीं spiritual नीटी उनके अंदर से जा रही थी, चर्च के बाग क्योंकि लोगोंने चर्च जाना थोड़ा कम कर दिया था, क्योंकि उस समय इंजस्ट्र रेवलूशन के वज़े से काफी लोग की जो जिन्दगी थी, वो बहुत ज़्यादा फास्ट हो गई थी, तो उनको लगा कि spirituality और supernatural element जो हमारी life के parts है, उन्हें बिलकुल भी कम नहीं करना चाहिए, इसलिए उन्होंने उसके बारे में, जो है, इसलिए उन्होंने history के बारे में अपनी जो बाते थी उनको दुनिया के सामने बताया, अपने work की अंदर, इसके लावा themes of solitude, क्योंकि जैसा कि मैंने बताया कि individuals की उपर काफी ज़्यादा, उस समय के लोग जो importance दे लग गए थे, तो उन्होंका मानना थे कि society work तभी करेगी society तभी progress होगी, जब एक particular individual progress करेगा, तो उन्होंने अपने work की अंदर solitude, यानि एक तरह से अकेला पन, वो अकेला पन नहीं कि हमें एकदम आलग रहना है, ऐसा नहीं, उन्होंने लगा कि कैसे एक व्यक्ति अकेले रहते होए भी, nature, अपने emotions, अपनी beauty को आगे बढ़ाते और यही जो है, William Wordsworth की poems में देखने को मिलता है, इसके लावा जो sensory description था, यानि एक तरह का particular एक व्यक्ति का sensory description था, उसको भी काफी role मिला, importance मिला, इसके लावा personification, क्योंकि मान भी करन करना, क्योंकि हर चीज का, beauty का, nature का, nature को भी मनाने लगागी, nature भी एक तरह का इसके अंद देखने को मिलती है, वर्क में मिलता है, इसके लावा, idealization of women, क्योंकि women के बारे feminism कहीं न कहीं यहां से start हुआ था, beginning हुआ था, तो women को भी जो है, क्योंकि कहीं न कहीं French Revolution हुआ था, तो French Revolution में भी जो women का पार्ट था, वैसे women को जो है, voting का अधिकार नहीं मिला, but still, women play a very important role in this romance capitalism period, तो women का कहीं न कहीं जो है, क्योंकि काफी सारी जो writers थी, authors जी तो women थी, वो जो है, इस particular time period में आगे आई, इसके लावा, common man के जो interest है, वो देखने को मिले, कहीं न कहीं न कहीं, equality, fraternity, और यह जो सारे जो French Revolution के जो तीन जो अपने पार्ट से, common man के जो अपने interest है, क्योंकि कहीं न कहीं, capitalism आने से, industrial revolution के अंदर, जो है, उनका जो दमन था, उनके उपर जो काफी सारा, जो उनका exploitation था, वो होने लगा था, तो उनको लगा कि अगर हम लोग इसी तरह से, किसी common person को exploit करते जाएंगे, तो यह जो work है, यह केवल कुछी लोगों तक ही आगे रहेगा, तो इसलिए common man के जो अपने interest है, society तक आगे बढ़ाने के लिए, romantism ने बहुत बढ़ा play roll किया, इसके अलावा, individual speciality के बार में बताई चुका हूँ, कि individual speciality को बढ़ने के लिए, काफी joy इस समय वर्क हुआ था, English literature के course available है, जो कि BSI Academy दोरा प्रेजेंट की जाते हैं, जिसमें UGC net course, set exam course, TGT PGT के course, जिसमें KVS, DSSB, EMRS, NVS के, या फिर assistant professor के course, जो कि state PhD के थुरू है, या फिर आप assistant professor के जो courses जो है UGC net के थुरू है, तो इसमें even PSG entry exam के भी course available है, हमारी websites पर, तो इन courses के अंदर enroll के लि available है, और अगर अभी तक आपने इस चैनल को subscribe नहीं किया है, subscribe to this channel, like this video and share this video, तो चलते हैं अपने next point की तरफ, इस lecture के, then आते हैं, what are the examples of romantism, कुछ ऐसे important example, जो की romantism में देखने को मिलते हैं, जड़ा मैं आपको बताता हूँ, अब दिखिए, जो romantism के जो examples है ना, वो हमें तीन fields में देखने को मिलते है, literature, art and music, इसके अलबा और भी है, but still, I will tell you all the maximum type of examples in the literature, art, music, तो literature में क्या work हुआ था, कौन-कौन से famous work थे, किस-किस ने किये थे, यह मैं देखिए, बताऊँगा आपको, then art and music के अंदर भी, तो पहले हम आते हैं, literature के बारे में, literature के देखते हैं, literature में जो रूसो था, उस समय के जो famous philosopher थे, तो रूसो की philosophical writing थी, वो बहुत famous हुई थे, और जो Samuel Taylor Cordridge की poetry थी, रोमेंटिस्म के बारे में, उनका जो work है, वो भी बहुत famous है, इसके लावा, William Wordsworth का work है, वो famous हुआ, और वो literature, उनका complete literature, रोमेंटिस्म से भी भरा हुआ है, इसके ल William Black, William Black की काफी famous जो एक तरह से उनकी paintings है, John Clare, then the Red and the Black, and the Charter House of Parma, ये दो novels थे, जो की stand-all के बारे में, stand-all ने लिखे थे, then इसके लावा Spanish poetry famous हुई, जिसमें, जिसके जो Spanish poetry जो थी, मैननो जो जी लारा और गुस्ताफा, अडॉल्फो, बैकॉर, इनोंने भी काफी work किया, त इसके लावा कुछ arts के भी examples है, जिसमें Philip Otto Ronk की जो painting थी, The Morning, ये बहुत famous हुई, इसके लावा, the Henry Wallace की जो oil painting थी, The Death of the Chatterton, ये बहुत famous थी, then the Casper David Frederick की जो painting थी, जो की, Vandered Above the Sea of the Fog, ये बहुत famous painting है, Casper David की, ये बहुत famous हुई, ये बहुत famous हुई, इस particular time period में, जो की आज में famous है, Thomas Galesburg painting, जो की Blue Boy नाम की थी painting, तो इसमें के लिए arts में अधिकतर painting ही famous हुई, जिसमें Jack S. Louis David की painting, जिसमें Bonaparta Crossing the Alps, ये famous है, और इसके लावा, John Constable की painting, The Hay Van के नाम से famous है, तो ये सारे जो arts में जो examples है, maximum जो इसमें painting ही है, बहुत कुछ music के भी examples है, रुमेंटिसम में, जि semifronie no.9, और French Scrobert की semifronie no.5, जो की flag B major में है, then Hector Barless semifronie fantasy के नाम से, इसके लावा, पोकिनिस की जो नैसम, डॉर्मा की नाम से, जो music है, वो बहुत famous हुआ, then Mendelssohn songs without words, without words जो है, वो famous है, मनलब songs without words, बहुत famous है, इस समय का, और डॉवर्का का semifronie no.4 है, क्योंकि देखिए इसमें maximum music के अंदर particular semifronie, जो है, एक तरह का, पूरा एक work है, जो की famous हुए, इस particular time period के अंदर, तो ये कुछ examples थे, literature के, art के, कुछ music के, इसके लावा, इस्ट्राइच से आपका कोई भी सवाल है, you can ask us, इसके लावा, हमारा WhatsApp नंबर जो है, आपको given है, तो हमारा course से related किसी WhatsApp पे, इसके लावा, आपका कोई भी doubt है, you can ask us, आप हमें YouTube पे comment कर सकते हैं, और अगर अभी तक आपने इस चैनल को subscribe नहीं किया है, subscribe the channel, like this video and share this video, और आपके साथ जो और भी बहुत जो topic आपको complete करवाने है, उस topic को आप जो है, YouTube के अंदर comment कर सकते हैं, हम definitely जो है, उसके बा